इमली सीरियल में नजर आए आरेन इमली यानि सुम्बुल तौकिर खान और फैमान खान की जोड़ी को लोगों ने खूब पसंद किया था शो जब खत्म हुआ तो उनके फैंस को बड़ा जटका लगा था लेकिन ये सुनकर खुशी भी हुई थी कि सुम्बुल खान और फैमान खान को बिग बॉस का आफर मिला है जहां सुम्बुल ने इस आफर को एक्सेप्ट कर लिया वहीं फैमान खान ने किसी कारण से बिग बॉस के आफर को रिजेक्ट कर दिया तो वहीं फैमान बिग बॉस में सुंबुल को देखकर बहुत खुश है उन्होंने सुंबुल के साथ ना सिर्फ अपनी दोस्ती के बारे में बात की बलकि बिग बॉस में सुंबुल और शालीन भनौत की नजदीकियों पर भी रियक्ट किया फ्यमान ने कहा कि सुम्बूल और मेरी कैमिस्ट्री बहुत कमाल की है क्यूंकि हमारा कनेक्शन इतना अच्छा है कि हम फ्यूचर में एक और शो साथ में कर सकते हैं हमारी बहुत अच्छी बांडिंग है वेल वो कहते हैं कि जब दो लोगों के बीच इस तरह का कनेक्शन होता है तो वो एक दूसरे को डेट करने लगते हैं लेकिन हम दोनों रिलेशन्शिप में नहीं है साथ ही बिग बस सोला में सुंबुल और शालेन भनाट की नस्दीकियों को लेकर फैमान नहीं कहा कि वो बहुत ही स्ट्रॉंग लड़की है लेकिन साथ ही इमोशनल है वो जैसी है वैसा ही गेम खेल रही है अगर वो अपने इमोशन्स को थोड़ा कम कर दे तो वो अच्छे से खेल सकेगी फैमान कहते हैं कि जब आप एक घर में साथ दिनों तक रहते हैं तो आपको कोई एक ऐसा दोस चाहिए होता है जो आपको सपोर्ट करें आप अपनी फैमली से दूर कैसे रह सकते हैं किसी से कॉंटेक्ट करें बिना कैसे रह सकते हैं अगर उसे शो में लंबे समय तक रुखना है तो उसे ना सिर्फ दूसरे लोगों के साथ कनेक्ट करना होगा बलकि दोस्ते भी करनी होगी जिसे आगे तक उसे निभाना होगा वैसे आपको सुम्बुल और फहमान की जोड़ी कैसी लगती है हमें कमेंट कर जरूर बताए साथी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें